हेलो स्टूडेंट्स, ये हमारा class7 का एटीन चैप्टर है Waste Water Story। इसका जो है हम फर्स्ट पार्ट जो है आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। इसमें जो है जो वाटर है वो हमारी लाइफ के लिए किस तरह से इम्पोर्टेंट है, क्लीन वाटर का क्या-क्या यूज़ होता है, सीवेज क्या है और इसको जो है किस तरह से क्लीन किया जाता है, उसके बारे में हम एक्टिविटी 18.4 में उस आपके साथ जो है डिस्कस कर चुके थे। अब आज के वीडियो में जो है हम लोग Waste Water Treatment Plants जो है यहाँ से जो है इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे। तो इसमें देखेंगे treatment of waste water involve physical, chemical and biological process. इसमें जो है तीन तरह के जो प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं Waste Water Treatment Plant में, physical, chemical and biological process जो होते हैं, जि-, जिससे कि जो है फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल मैटर जो उसमें वाटर में होते हैं, जो कि कंटेमिनेटेड होते हैं वाटर में, उसको जो है वाटर से जो है रिमूव कर दिया जाता है। Waste water is passed through, अब इसमें किस तरह से करा जाता है इसको रिमूव, इसके लिए यहाँ पे कुछ स्टेप्स दी हुई हैं, जिसमें कि फर्स्ट जो स्टेप है उसमें क्या करते हैं, वेस्ट वाटर को जो है बार स्क्रीन से जो है पास कराया जाता है, जिसमें कि उसमें जो भी लार्ज ऑब्जेक्ट हैं जैसे कि रेक्स हैं, स्टिक्स हैं, केन्स हैं, प्लास्टिक के पैकेट्स हैं, नैपकिन्स हैं, वो जो है उस बार स्क्रीन के द्वारा जो है उसमें रोक लिए जाते हैं और बाकी जो पानी है वो आगे निकल जाता है। तो इसमें जो है यहाँ पे आप ये डायग्राम देख रहे हैं, यहाँ पे ये बार स्क्रीन का डायग्राम है जो कि यहाँ पे इस तरह के जो है बार्स बने हुए हैं, जिसमें से जब पानी जो है आगे बढ़ता है तो इसमें जो बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट होते हैं पानी में वो पीछे ही रोक लिए जाते हैं और पानी जो है वो आगे बढ़ जाता है। तो अब इसमें हम सेकंड वाला पॉइंट देखेंगे कि पानी जो है बार स्क्रीन के बाद जो है grit and sand removal tank में जाता है। अब यहाँ पे जो वाटर की जो स्पीड है वो जो है बहुत कम होती है, जिससे कि जो उसमें सैंड और ग्रिट है वो जो है क्या हो जाती है और जो पेबल्स हैं वो नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं। इसमें इसका जो है सैंड ग्रिट, अ, टैंक का जो है grit and sand removal tank का यहाँ पे डायग्राम आपको यहाँ पे ये दिखाया गया है, जिसमें कि इसमें पानी की स्पीड कम होने से इसमें जो भी सैंड और जो भी चीज़ें होती हैं वो इसमें रोक ली जाती हैं। अब इसका थर्ड पॉइंट है the water is then allowed to settle down in a large scale which is slope toward the middle. अब थर्ड वाले में क्या करा जाता है, वाटर को जो है एक जो है टैंक में, लार्ज टैंक में जो है उसमें जो है जिसमें कि बीच में जो है इस तरह का जो है स्लोप होता है, इसमें जो है वाटर को पास कराया जाता है, जिसमें जो ये जो बीच वाला पोर्शन है यहाँ पे जो भी है बॉटम में जो, जो भी जिसमें जितना भी स्लज है जो उसमें फीसेस वगैरह हैं वो यहाँ पे सेटल डाउन हो जाते हैं, जिसको कि हम लोग स्लज बोलते हैं। और इसी वाटर में जो स्लज जो है जो नीचे की तरफ जो है वो बॉटम में इकट्ठा हो जाता है और जो उसके ऊपर जो फ्लोट कर रही होती हैं impurities जो फ्लोट फ्लोटेबल जो सॉलिड होते हैं जैसे कि ऑयल, ग्रीस वगैरह, इनको जो है स्किमर्स की हेल्प से इनको रिमूव कर दिया जाता है। Water so cleared is called clarified water. और इस तरह से स्लज उसमें से निकल जाता है, उसमें जो है जो भी फ्लोटेबल सॉलिड्स होते हैं वो भी रिमूव हो जाता है और ऐसा जो जो वाटर होता है वो अब जो है क्लैरिफाइड वाटर होता है, जो कि हमारे डायग्राम 18.5 में यहाँ पे वाटर क्लैरिफाई का यहाँ पे डायग्राम दिया हुआ है। अब हम आगे देखेंगे कि ये जो स्लज निकाला गया और जो वाटर क्लैरिफाई हुआ उसका भी क्या करते हैं कि ये जो the sludge is transferred to a separate tank. इसमें जो स्लज जो कि हमारे मिडिल वाले पोर्शन में इकट्ठा हुआ था उसको एक सेपरेट टैंक में जो है लिया जाता है, where it is decomposed by anaerobic bacteria. और वहाँ पे एनारोबिक बैक्टीरिया को भी डाला जाता है जो कि इसको डिकम्पोज कर देती हैं। और एक जो है उसमें से जब डिकम्पोज होता है स्लज तो उसमें से बायोगैस जो है निकलती है, जिस जो कि बायोगैस फ्यूल में, इलेक्ट्रिसिटी में जो है हमारे काम आती है। यूज टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी जो है फ्यूल और can be use to produce, मतलब फ्यूल की तरह भी उसका यूज़ कर सकते हैं बायोगैस का, या फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में भी उसका यूज़ कर सकते हैं। अब देखेंगे कि air is pumped into the clarified water. अभी जो पीछे हमने देखा कि जो क्लैरिफाइड जो वाटर था उसमें अब क्या करते हैं, एयर पंप की जाती है। इस एयर पंप करने से क्या होता है, टू हेल्प एरोबिक बैक्टीरिया। जो जब एयर पंप करते हैं हम क्लैरिफाइड वाटर में तो उसमें क्या होते हैं, एरोबिक बैक्टीरिया ग्रो हो जाते हैं। और ये जो एरोबिक बैक्टीरिया हैं वो क्या करते हैं, बैक्टीरिया कंज्यूम ह्यूमन वेस्ट, और जो हमारे क्लैरिफाइड वाटर में जो अभी भी जो कुछ ह्यूमन वेस्ट, फूड वेस्ट या सोप या फिर कुछ अदर जो है अनवांटेड मैटर जो है रह जाते हैं उसको वो क्लैरिफाइड जो है क्लैरिफाई कर देते हैं। इसके बाद आफ्टर सेवरल आवर्स और कुछ घंटों के बाद the suspended microbe settle at the bottom of the tank as activated sludge. और उसमें जो माइक्रोब्स हैं वो उसमें सेटल हो जाते हैं बॉटम में कुछ घंटों के बाद, और उसको हम क्या बोलते हैं, activated sludge. The water is then removed from the top, और जो साफ पानी है वो ऊपर टॉप से उसको अलग कर लिया जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये, ये इरेटर दिखाया गया है कि वो जो हमारा क्लेरिफाइड वाटर था उसमें एयर जो है पास कराई जा रही है। तो ये, ये जो है इरेटर यहाँ पे इसका डायग्राम दिखाया गया है। अब इसके बाद देखेंगे कि the activated sludge is about ninety percent, ninety seven percent water. जो एक्टिवेटेड स्लज जो होता है उसमें जो है 97% जो है वाटर होता है। The water is removed by sand, drying beds और मशीन्स। और जो वाटर है वो जो है रिमूव कर लिया जाता है सैंड एंड ड्राइंग बेड्स और मशीन्स के द्वारा। ड्राइड स्लज इज़ यूज्ड. अब जब उसका जो, जो एक्टिवेटेड स्लज से जब वाटर को जो है रिमूव कर दिया जाता है तो जो ड्राइड स्लज बचता है उसका हम मैन्योर की तरह जो है यूज़ करते हैं। और ये जो मैन्योर है ये सॉइल को वापस जो है ऑर्गेनिक मैटर या फिर न्यूट्रिएंट्स जो है सॉइल में वापस आ जाते हैं। The treated water has a very low level of organic material. इस तरह से जो वाटर का जो ट्रीटमेंट हो जाता है उसमें बहुत ही कम मात्रा में जो है ऑर्गेनिक मटेरियल रह जाते हैं एंड सस्पेंडेड मैटर, और उसमें ऑर्गेनिक मैटर और सस्पेंडेड मैटर्स जो होते हैं वो बहुत कम मात्रा में उसमें रहते हैं। It is discharge into a sea. अब ये जो क्लेरिफाइड वाटर है इसको अब जो है सी में, रिवर में और जो है ग्राउंड में इसको जो है डिस्चार्ज कर दिया जाता है। Nature clean it up further. अब जब इसको जो है सी, रिवर और जो ग्राउंड वगैरह में जब इसको डिस्चार्ज कर दिया जाता है तो जो नेचर है इसको अब दोबारा से जो है फर्दर इसको क्लीन करती है। Sometimes it may be necessary to disinfect water with chemical like chlorine and ozone. और कभी-कभी जो है जो हमारा जो पानी जो हमने क्लैरिफाइड बनाया है उसमें जो कभी-कभी क्लोरीन या ओजोन को भी जो है मिलाना पड़ता है उसको डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में जो है रिलीज़ करने से पहले। अब इसके बाद हम देखेंगे बिकम एन एक्टिव सिटीजन। अब अगर हम एक एक्टिव सिटीज़न हैं तो हमको उसमें क्या-क्या करना चाहिए, उसके लिए यहाँ बताया गया है waste generation is natural part of human activity. जो वेस्ट जो हम लोग जनरेट करते हैं वो एक तरह की ह्यूमन एक्टिविटी है, but we can not limit the type of waste and quantity of waste produce. कह रहा है लेकिन उसकी जो लिमिट है उसको जो है हमें जो है जो भी वेस्ट हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो उसकी जो क्वांटिटी है वो कम हमको प्रोड्यूस करना चाहिए। Often we have repelled by offensive smell. कभी-कभी अगर हम कहीं पे जा रहे हो तो हमको बहुत ही जो है ख़राब स्मेल वहाँ से आती है। The sight of open drains, जो ओपन ड्रेन्स वगैरह होते हैं तो वहाँ से कभी-कभी हमको बहुत ही ख़राब जो है स्मेल आती है। Worsen is the rainy season. और ये जो सिचुएशन है ये बारिश के सीजन में जो है बहुत ही ज़्यादा जो है ख़राब हो जाती है। When, when the drain start overflowing, और बारिश के सीजन में जब हमारे जो ड्रेन्स वगैरह हैं जब वो ओवरफ्लो होने लगते हैं तो ये जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज़्यादा जो है ख़राब हो जाती है। We have to wade through the mud pools on the road. और हमको रोड के ऊपर जो है जो मिट्टी के जो है पूल्स जैसी जो है मिट्टी ही मिट्टी दिखाई देने लगती है। Most unhygienic and unsanitary condition prevail. और इससे जो है हमारी जो कंडीशन है वो बहुत ही ज़्यादा बेकार हो जाती है। अनहाइजेनिक एंड अनसैनिटरी कंडीशन हो जाती है और उसमें जो है फ्लाइज, मॉस्किटो और अदर तरह के जो इंसेक्ट हैं वो सब उसमें जो है ब्रीड करने लगते हैं। You can be an enlightened citizen and approach the municipality और द ग्राम पंचायत। तो ऐसी कंडीशन में जब ऐसी कंडीशन आ जाती है तो आप अगर एक अच्छे सिटीजन हैं तो आपको ऐसे समय में म्यूनिसिपैलिटी वालों को या ग्राम पंचायत वालों को इन्फॉर्म करना चाहिए। Insist that the open drains are cover, और उनको इस बात के लिए कहना चाहिए कि जो ओपन ड्रेन्स हैं उनको वो कवर कर दें। If the sewage of any particular house makes the neighbourhood dirty, और किसी भी अगर किसी एक मकान का जो है सीवेज से किसी नेबर को जो है प्रॉब्लम हो रही है, उसको गंदगी हो रही है, you You should request them to be more consider considerate about other health. तो उनको जो है वो बताना चाहिए कि वो दूसरे की हेल्थ का भी ध्यान रखें। तो इस तरह से अभी हमने यहाँ पे कि एक एक्टिव सिटीज़न होने के नाते हमें क्या-क्या करना चाहिए वो अभी हमने यहाँ पे देखा। फिर यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो यहाँ पे देख रहे हैं बुझो का, the water is a river is clean naturally by the process that are similar to those adopted in a waste water treatment plant. यहाँ वो जो कह रहा है कि जो रिवर में जो वाटर क्लीन होता है वो बिल्कुल उसी तरह से होता है जैसे कि वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में होता है। फिर यहाँ पे बता रहा है डिड यू नो में कि it has been suggested that we should plant eucalyptus trees all along sewage pond. जहाँ पे सीवेज पॉन्ड्स हैं उसके पास में जो है यूकेलिप्टस ट्रीज़ लगाने चाहिए। ऐसा करने से क्या होता है, ये जो ट्रीज़ होते हैं वो जित absorb all the surplus waste water, ये जितना भी वेस्ट वाटर है उसको ये जो है बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेते हैं और जो है एंड रिलीज प्योर वाटर, और प्योर वाटर जो है रिलीज कर देते हैं vapour into the atmosphere, vapour के फॉर्म में एटमॉस्फेयर में। तो इस तरह से जो यूकेलिप्टस ट्रीज़ होते हैं वो हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन करने में जो है हेल्प करते हैं। तो इसके बाद अभी हम आगे देखेंगे यहाँ पे 18.5 में बेटर हाउस कीपिंग प्रैक्टिस, मतलब हमको अपने घरों में किस तरह से हाउस कीपिंग मतलब अपने घरों को किस तरह से साफ रखना चाहिए वो देखेंगे। One of the way to minimise और eliminate the waste and pollutant at their sources is to see what you are releasing down the drain. मतलब आप अपने घरों में ड्रेन में क्या चीज़ डाल रहे हैं उसको किस तरह से कम करना चाहिए उसके बारे में देखेंगे। जैसे कि कुकिंग ऑयल और जो फैट्स वगैरह होते हैं वो जो है ड्रेन्स में हमको नहीं डालने चाहिए। कुकिंग ऑयल और फैट्स को ये क्या करते हैं, कुकिंग, कुकिंग ऑयल और जो फैट्स होते हैं ये हमारे पाइप्स को जो है ब्लॉक कर देते हैं। In an open drain the fats clog the soil pores, और ये जो फैट्स वगैरह हैं वो सॉइल के में जो पोर्स होते हैं उनको जो है वो बंद कर देते हैं। इसके कारण जो है उसमें filtration जो है कम हो जाता है। Throw oil and fats into the dustbin, और ऐसा हमको जो कुकिंग ऑयल और फैट्स वगैरह हैं उनको जो है डस्टबिन में थ्रो करना चाहिए, उसको ड्रेन्स में नहीं डालना चाहिए। फिर इसके बाद देखेंगे केमिकल्स जो होते हैं जैसे कि पेंट्स हैं, सॉल्वेंट हैं, इंसेक्टिसाइड, मोटर ऑयल, मेडिसिन्स, ये सभी क्या करते हैं जो वो माइक्रोब्स को जो है इनको अगर हम ड्रेन में डाल देंगे तो माइक्रोब्स को किल कर देते हैं, और ये जो माइक्रोब्स हैं हेल्प प्यूरिफाई वाटर, वाटर को प्यूरिफाई करने में हेल्प करते हैं। तो जब ये माइक्रोब्स किल हो जाते हैं तो हमारा जो वाटर है वो प्यूरिफाई नहीं हो पाता है। तो इसलिए हमको जो है ड्रेन में ये जो पेंट्स हैं, सॉल्वेंट्स हैं और मोटर ऑयल, मेडिसिन जो भी हैं ये हमको उसमें ड्रेन्स में नहीं डालना चाहिए। अब हम आगे देखते हैं कि यहाँ पे देखें used tea leaves, solid food remains, soft toys, cotton, sanitary towels etcetera should Also be thrown in the dustbin. अब ये भी जो हमारी चाय वगैरह की पत्ती जो हम चाय बनाते समय निकालते हैं, कुछ खाने के समय जो सॉलिड फूड्स के रिमेन्स जो मतलब खाने में जो बच जाते हैं, सॉफ्ट टॉयज़ होते हैं, कॉटन है, सैनिटरी पैड्स हैं, इन सभी चीज़ों को भी हमें डस्टबिन में डालना चाहिए। दिस वेस्ट अगर इनको हम ड्रेन्स में डाल देंगे तो ये क्या कर देंगे, हमारे ड्रेन्स को जो है चोक कर देंगे। जैसा कि यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे हैं कि ये टी लीव्स को जो है ड्रेन्स में डाल रही है, तो ये इसकी जो है गलत प्रैक्टिस है। और ये जो क्या इस वाले दूसरे डायग्राम में जो दिखाया गया है कि ये जो टी लीव्स को जो है डस्टबिन में डाल रही है और यहाँ पे इसकी ये जो प्रैक्टिस है ये सही है। तो यहाँ पे दिखाया गया है don't throw everything in the sink, हर किसी चीज़ को जो है सिंक में नहीं डालना चाहिए। तो अभी हमने देखा these waste choke the drains, तो ये सारे जो अगर हम इस सारे वेस्ट को अगर हम उसमें ड्रेन्स में डालते हैं तो वो चोक हो जाते हैं। They don't allow the flow of oxygen, और ऐसा करने से जो ऑक्सीजन का फ्लो है वो जो है नहीं हो पाता है। This hamper the degradation process, और जब ऑक्सीजन का फ्लो नहीं होता है तो हमारा जो डिग्रेडेशन का प्रोसेस है वो जो है कम हो जाता है या नहीं हो पाता है। अब आगे देखेंगे सैनिटेशन एंड डिजीज़। सैनिटेशन क्या होता है और डिजीज़ उससे किस तरह से होती है, अगर सैनिटेशन प्रॉपर ना हो तो उसको हम समझेंगे। Poor sanitation and contaminated drinking water is a cause a large number of disease. अगर हमारा जो है सैनिटेशन जो है प्रॉपर नहीं होगा और जो है हम कंटेमिनेटेड जो है गंदा पानी जो है अगर उसको पी लेते हैं तो बहुत सारे जो है डिजीज़ हो जाती हैं। Let us look at our own country. A vast number of our people are still without sewage facilities. तो हम अपने कंट्री में देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास जो है सीवेज की फैसिलिटी नहीं है। Where do they relieve themselves, तो अब उसको जो है सीवेज की फैसिलिटी अगर उनके पास नहीं है सीवरेज की फैसिलिटी, तो वो अब उनको कहाँ पे जो है रिलीव करते हैं। A very large fraction of our people defecated in open, जो बहुत सारे लोग हैं वो ओपन में जाते हैं या फिर ड्राई जो जो रिवर वगैरह जो सूख गई हैं वहाँ पे जाते हैं, रेलवे ट्रैक्स में जाते हैं, near fields of many times, और जो है कभी-कभी फील्ड्स में जाते हैं और कभी-कभी direct a time directly in water. तो ऐसा करने से क्या होता है, untreated human excreta is a human hazard. तो इस तरह से जो इन सभी जगह पे अगर वो जो है जाते हैं तो क्या होता है कि जो हमारा अनट्रीटेड जो है जो ह्यूमन एक्सेट्रा है वो जो है बहुत जो है नुकसान पहुंचाता है। It may cause water pollution, इससे जो है वाटर पोल्यूशन हो जाता है, सॉइल का पोल्यूशन भी हो जाता है। और ये जो दोनों पोल्यूशन है, both the surface water and ground water get polluted. और इससे क्या होता है, हमारा जो सरफेस वाटर है और जो ग्राउंड वाटर है वो दोनों ही जो क्या होता है पोल्यूटेड हो जाता है। Ground water is a source of water of our well. अब जो ये ग्राउंड वाटर है, जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं, ये क्या होता है, इससे ये जो है source of water for well, ये कुएँ में पानी इसी से जाता है, ट्यूबवेल्स में, स्प्रिंग्स में एंड में और बहुत सारी नदियों में भी इसी में से पानी जाता है, जैसा कि हम लोग अपने चैप्टर 16 में हम लोगों ने पढ़ा है। Thus it becomes the most common route for water borne disease. और अगर ऐसा अगर हम अनट्रीटेड वाटर डाल देते हैं इसमें तो क्या होता है कि बहुत सारी जो बीमारियाँ हैं इससे हो जाती हैं। और ये जो बीमारियाँ हैं उनके नाम यहाँ दिए गए हैं, जैसे cholera, typhoid, polio, meningitis, hepatitis and dysentery. तो इस इतनी सारी जो है बीमारियाँ हो जाती हैं अगर हम जो है अनट्रीटेड ह्यूमन एक्सेट्रा एक्सक्रीटा जो है यहाँ ग्राउंड वगैरह में जो है इस तरह से रिलीज़ करते हैं। अब देखेंगे alternative arrangement for the sewage disposal. तो अब अगर किसी के पास प्रॉपर सीवेज डिस्पोजल सिस्टम नहीं है तो उसका अल्टरनेटिव क्या है, तो उसको समझने के लिए देखेंगे। To improve sanitation low cost onsite sewage disposal system are being encouraged. तो अब जहाँ पे जो है इस तरह का जो है सिस्टम नहीं है सीवेज डिस्पोजल का, तो वहाँ पे जो है on site sewage disposal system जो है बनाए जाते हैं। उसका एग्जाम्पल है जैसे कि septic tank, chemical toilets, composting pit. Septic tank are suitable for place where there is no sewage system. और सेप्टिक टैंक जो है ऐसी जगह पे बनाए जाते हैं जहाँ पे की जो है सीवरेज सिस्टम नहीं होता है, जैसे कि फॉर हॉस्पिटल्स, आइसोलेटेड बिल्डिंग और फॉर क्लस्टर ऑफ फोर और फाइव हाउसेस। तो ऐसी जगहों पे जो है सेप्टिक टैंक्स बनाए जाते हैं। Some organisations offer hygienic on site human waste disposal technology. और कुछ कुछ जो ऑर्गेनाइजेशन है वो जो है ह्यूमन वेस्ट डिस्पोजल टेक्नोलॉजी को जो है वो प्रोवाइड कराती हैं। These toilet do not required scavenging, और इन जो टॉयलेट को जो है स्केवेंजरिंग जो है मतलब उनको नहीं चाहिए होती हैं। Excreta from the toilet seats flow through the covered drain into a biogas. यहाँ से क्या होता है, एक्सक्रीटा वगैरह जो है डायरेक्टली बायोगैस प्लांट में चला जाता है। The biogas produce is used as a source of energy. और ये जो बायोगैस है इस एक्सक्रीटा वगैरह को एक एनर्जी फॉर्म में जो है कन्वर्ट कर देती है। तो अभी जो है पीछे हमारा यहाँ पे छूट गया है वर्मी प्रोसेसिंग टॉयलेट। अब वर्मी प्रोसेसिंग टॉयलेट क्या होता है इसको समझेंगे। A design of a toilet in which human excreta is treated by earthworm. अब इसमें क्या होता है, जो ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है वो जो है उसका ट्रीटमेंट जो है अर्थवॉर्म के द्वारा किया जाता है। Has been treat tested in India, और इसको जो है इंडिया में टेस्ट किया गया। It has been found to be a noble how low water use toilet for safe processing of human waste. और यहाँ पे जो है कम वाटर का जो है यूज़ होता है। The operation of the toilet is very simple.
and hygienic. अब यहाँ पे जो टॉयलेट ऑपरेशन का तरीका है वो बहुत ही सिंपल है और बहुत ही हाइजीनिक है। The human excreta is completely converted to vermi cakes. अब यहाँ पे जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है वो जो है पूरी तरह से है वर्मी केक्स में जो है कन्वर्ट हो जाता है और जो है उसको जो है रिसोर्सेज के तौर तौर पे जो है सॉइल वगैरह में दोबारा से जो है यूज़ करते हैं। A resources much needed for soil और इस वर्मी केक्स को जो है सॉइल वगैरह में जो है हम लोग दोबारा से यूज़ करते हैं। तो इस तरह से जो वर्मी कम प्रोसेसिंग टॉयलेट है ये जो है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। अब यहाँ से देखेंगे कि 18.8 से सैनिटेशन एट पब्लिक प्लेस। अब पब्लिक प्लेस प्लेस में जो है सैनिटेशन जो है किस तरह से होता है। In our country fairs are organise, जो समय समय पे जो है फेयर वगैरह जो है ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, जहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है लोग जो है पार्ट लेते हैं। In a same way railway station, bus, airport, hospital में जो है जहाँ पे जो है बहुत ही बिजी प्लेस हैं, वहाँ पे thousands of people visit them daily. वहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है लोग डेली विजिट करते हैं। A large amount of waste is generated और वहाँ पे जब ज़्यादा मात्रा में जो लोग आते हैं तो वहाँ पे जो वेस्ट भी है वो भी बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है जनरेट होता है। It must be disposed of properly. तो ऐसी जगह में जो वेस्ट वगैरह को जो है हमें बहुत ही अच्छे ढंग से जो है वहाँ पे डिस्पोज ऑफ करना चाहिए, otherwise epidemic could be breakout. अगर हम ऐसी जगह पे प्रॉपर डिस्पोजल नहीं करेंगे तो हमारी जो है बहुत तरह की जो है बीमारियाँ जो है डेवलप हो जाएंगी। The government has laid down certain standard. Government ने बहुत तरह के जो है रूल्स बनाए हुए हैं सैनिटेशन के लिए, लेकिन बट अनफॉर्चुनेटली जो है वो जो है स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं होते हैं। However all of us can contribute in maintaining sanitation at public place. इसलिए हम सभी की ड्यूटी हो जाती है कि ऐसी प्लेस पे हमको सैनिटेशन का जो है बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। We should not scatter litter anywhere. हम जो भी जो है वेस्ट जो है हमें ऐसे कहीं पे भी जो है फेंक नहीं देना चाहिए। अगर कहीं पे भी जो है डस्टबिन वगैरह नहीं है तो हमारा जो वेस्ट है वो हमें अपने घर पे वापस लाना चाहिए और उसको जो है डस्टबिन वगैरह में डालना चाहिए। तो अब हम देखेंगे कि इस चैप्टर को जो हमने पढ़ा उससे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं, क्या कंक्लूज़न होता है। We all have a role to play in keeping our environment clean and healthy. तो हमें इस चैप्टर को पढ़ने के बाद इस बात का पता चलता है कि हमको अपने पूरे एनवायरनमेंट को क्लीन रखना चाहिए और हेल्दी रखना चाहिए। You must realise your responsibility और आपको अपनी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है इस बात का पता होना चाहिए। The water sources is a healthy state. Adopting good sanitation practice should be our way of life. और हमारी जो वे ऑफ लाइफ जो है वो हमको जो है उसमें जो है एक गुड सैनिटेशन प्रैक्टिस जो है अपनानी चाहिए। As an agent of change our individual initiate will make a great difference. अगर हम अकेले ही इस तरह का चेंज अपने आप ले आते हैं तो जो है बहुत ज़्यादा जो है उससे डिफरेंस पड़ जाता है।
Influence other with your energy और इस, जब आप इस तरह से करेंगे तो आप दूसरों को भी जो है इस तरह से हम बता सकते हैं, आइडियाज़ बता सकते हैं कि वो किस तरह से इसको जो है अधिक से अधिक जो है सैनिटाइजेशन वाली जो है प्रैक्टिस को यूज़ करें। A lot can be done if people work together और जब सभी लोग इसको मिलकर इस पे ध्यान देंगे तो हम बहुत सारा जो है इसमें जो है काम कर सकते हैं। There is a great power in collective action और जब सब लोग मिल के काम करेंगे तो हम अपने जो है एनवायरनमेंट को बहुत अच्छा, बहुत क्लीन बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे महात्मा गांधी ने भी कहा है no one need to wait for anyone हमें कुछ भी अच्छा करने के लिए किसी दूसरे का वेट नहीं करना चाहिए। Else to adopt humane and enlightened course of action इसलिए जो है हमको जो है अकेले ही जो है किस तरह से अपने एनवायरनमेंट को साफ़ रखना है और दूसरों को जो है समझना है, दूसरों को समझाना है, इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए और अपने जो है एनवायरनमेंट को क्लीन करना चाहिए। तो अभी ये चैप्टर जो है हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। चैप्टर को अच्छे से समझिएगा और अगर किसी भी पॉइंट पे आपको कोई प्रॉब्लम लगती है तो वो आप मेरे साथ जो है डिस्कस कर सकते हैं और चैप्टर को समझने के साथ साथ बुक की रीडिंग भी करिएगा और जो है वीडियो देखने के बाद अपना नेम और क्लास ज़रूर लिखिएगा। Thank you.